हब आपको मिलवाते हैं स्वेम नाम के सेटलाइट बनाने वाले पुने कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग के छात्रों से PSLV C-34 ने जो 20 सेटलाइट को अंतरेक्ष में लॉंच किया है उन्में से एक स्वधेशी सेटलाइट स्वेम पुने के कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग के छात्रों की टीम ने तयार की है पुने के कॉलेज ओफ इंजिनेरिंग के छात्रों की ये खुशी इसरों के वेग्यानिकों से कुछ कम नहीं है पुणे के कॉलेज ओफ इंजिनरिंग में पढ़ने वाले 176 स्टूडेंट्स का 9 साल पुराना ड्रीम आखिरकार सच हो गया इस रो ने एक साथ 20 सैटलाइट लॉंच कर जो नया रिकॉर्ड बनाया है उसमें इन शात्रों का भी उगदान है श्रीहरी कोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से PSLV C-34 ने जो 20 सैटलाइट को अंतरिक्ष में लॉंच किया उनमें से एक स्वदेशी सैटलाइट स्वयम इन ही चात्रों की टीम ने तयार किया है काफी खुशी मैसुस हो रही है कि फाइनली ये दिन हमने देखा है अपने हाख उसे और मैं मनता हूँ कि मैं काफी लखी बैच हूँ कि हमारे बैच के वक्ती ये लाउंच हुआ है और काफी मैनत ली है सबने 2008 से ये मिशन चार लोगों से शुरुआत हुई थी इसकी और अभी फाइनली लाउंच दिखने मिल रहा है काफी खुशी हो रही है और काफी गर्व महसूस हो रहा है जो स्टार्टिंग के बैच के स्टूडेंट्स थे उनका तो यही मोटिवेशन था कि कॉलेज के लिए और देश के लिए कुछ बढ़ा करना है क्या खास है स्वयम सैटलाइट में स्वयम सैटलाइट का वजन एक किलोग्राम से भी कम है इस पर 2008 से काम हो रहा था जिसको बनाने में तकरीबन 50 लाग का खर्चाया है ये बैगनेटिक फील्ड के डारेक्शन के अनुसार आटोमेटिक खुद को एलाइन कर लेगा इसलिए इसे स्वयम नाम दिया गया है सब में बड़ी बात इस सैटलाइट की एक है कि इसरो के 20 सैटलाइट लाँच के साथ पुणे के इन छात्रों का नाम भी इतिहास में दर्च हो गया है अश्विनी पभार, Zee Media, पुने